हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia 2.3 Android mobile phone में आप touch vibration setting को डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं। और ये touch vibration setting जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये साउंड का, साउंड पे सिलेक्ट करना है। अब आपको साउंड के इस पेज में नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये touch vibration का। touch vibration के ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है, इस बटन को सिलेक्ट करना है। तो बटन आपका ब्लैक कलर में off हो जाएगा, यानी कि आपकी touch vibration setting इस तरीके से डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये touch vibration setting जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी पेज पे होंगे या फिर किसी भी एप्लीकेशन के अंदर होंगे, ठीक है, तो आपको करना क्या है, आप किसी भी ऑप्शन को अगर आप टच करेंगे ना तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो वाइब्रेट नहीं करेगा। ये सेटिंग ऑफ करने से पहले आपका मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट करता था, ठीक है, जब भी आप किसी भी ऑप्शन को टच करते थे। लेकिन अब आपने इस सेटिंग को ऑफ कर दिया है तो आपका मोबाइल फ़ोन बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं करेगा किसी भी ऑप्शन के टच करने पर, ठीक है। ये सेटिंग ऐसे काम करेगी ऑफ करने के बाद आपके Nokia 2.3 Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको ये touch vibration setting को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है touch vibration, ठीक है। touch vibration टाइप करना और आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा touch vibration का, ठीक है। जब ये नीचे की साइड में ऑप्शन शो हो जाता है ना तो इसे आपको जो है सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। सेलेक्ट कर लीजिए इसको, तो इससे होगा क्या, आपका मोबाइल फ़ोन देखिए आपको जो है इस सेटिंग पेज में डायरेक्ट लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा इस तरीके से, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है touch vibration setting को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।